एक मृत्यु का भय हमें बड़ा खाता है, पर समय जिस प्रकार बीत रहा है, हम उसको मृत्यु से भिन्न जानते हैं, जबकि ये मृत्यु से अभिन्न है। जैसे उदाहरणता, मान लीजिए अभी मेरी युवावस्था है और कोई भी युवावस्था में जो मेरी उम्र का होगा वो अपने बच्चे के साथ, अपने छोटे बच्चे के साथ खेल रहा है, कूद रहा है और बड़ा एंजॉय कर रहा है। वो अपने बच्चे का बचपन और अपनी युवा अवस्था और उन दोनों का संबंध इसको एंजॉय कर रहा है, खूब आनंद हो रहा है। अब अगर मान लीजिए कोई सो कॉल्ड दुर्घटना नहीं भी होती तो भी आज से पांच साल बाद, सात साल बाद, दस साल बाद ना मेरी युवावस्था रहेगी और ना उसकी बाल अवस्था रहेगी। तो दस साल बाद वो बाल अवस्था और वो युवावस्था और वो संबंध, उसकी मृत्यु तो हो गई कि नहीं हो गई?
हम्म हम्म।
वो तो वैसे भी हो गई,
संबंध की तो मृत्यु हो गई।
उस संबंध की तो मृत्यु हो गई। जो एक पिता का संबंध अपने पुत्र से, जब वो पुत्र पांच साल का, सात साल का, दस साल का है, वही पुत्र जब तीस साल का, चालीस साल का हो गया, तो अब पिता और पुत्र में वो संबंध नहीं रहा जो वो पहले था, तो उस संबंध की मृत्यु तब भी हो गई। हम सोचते हैं कि मृत्यु से ही ये संबंध खत्म हो, ये संबंध तो समय वैसे भी खत्म करता जा रहा है। हर क्षण उस, उस क्षण की मृत्यु तो हो ही रही है। ये क्षण जो इस क्षण पहले गया, उस क्षण की तो मृत्यु हो ही गई। अब वो क्षण दोबारा कहां आएगा? वो तो खत्म, जो खत्म वही मृत्यु, तो उस क्षण की मृत्यु हो गई। अब जो इस क्षण की बात कर रहे हैं, अब पिछले क्षण की मृत्यु हो गई। तो मृत्यु को इतना बड़ा हवा बनाने की जरूरत नहीं है। जो, जो हमारे अभी जो संबंध हैं, जो अभी हम जिस स्थिति में हैं, वो स्थिति पांच साल बाद नहीं रहेगी, वो संबंध पांच साल बाद नहीं रहेंगे, तो वो भी वो उसकी भी तो मृत्यु हो ही गई। उस समय की, उस संबंध की तो मृत्यु हो ही गई, उस भाव की तो मृत्यु हो ही गई। हो गई कि नहीं हो गई? तो इसीलिए केवल एक मृत्यु को जानना कि इस मृत्यु ने इससे मेरे को अलग कर दिया, मृत्यु नहीं होती तो भी अलग हो जाते, तो भी वो समय नहीं रहता। और फिर हम कौन सा रहने वाले हैं? जो इतना शोक करे कि भाई ये इसकी मृत्यु हो गई, उस व्यक्ति को ये जानना चाहिए कि मैं जिस पे शोक कर रहा हूं इसकी मृत्यु हो गई, तो मैं कौन सा यहां पे अमर हूं, न जाने मेरी मृत्यु कितनी जल्दी होने वाली है। तो अपने परम कल्याण का केवल स्मरण करें। ये मृत्यु से और उससे ये पथ छोड़ा नहीं जाता, इससे घबराना नहीं है। अगर शोक होगा भी तो समझाना होगा कि ये मृत्यु, ये संबंध की मृत्यु, ये जो मैं हमारी, हम मृत्यु से क्यों रोते हैं? क्योंकि जो मैं इंद्रिय तृप्ति कर पा रहा था उसमें बाधा आ गई, एक बार मैंने किसी की मृत्यु पे कथा करी थी, उनके घर में मृत्यु हो गई थी, तो उनकी पत्नी भी बैठी हुई थी, तो उनको मैं यही बात समझा रहा था, वो रो रही थी, तो बोलते बोलते एक फ्लो में बोल गया, बाद में लगा नहीं बोलना चाहिए था। मैंने बोला देखो अब ये माता जी रो रही हैं, ये बोल रही हैं हाय मेरा क्या होगा, हाय मेरा क्या होगा, हाय मेरा क्या होगा। आज भी इनको यही पड़ी है कि मेरा क्या होगा, इन्हें ये नहीं पड़ी कि उस बेचारे का क्या होगा, वो कहाँ गया होगा, उसकी क्या स्थिति होगी, इसकी कोई चिंता नहीं है। चिंता ये है कि अब मेरा क्या होगा।